तो ओपोजीशन ये सच बरदाश नहीं कर पारा, इसलिए कहीं जगा पर बैन कर रहा है, जो थेटर में लोग बैठे हैं, उन्हें अरेस्ट भी कर रहे हैं, केरला के एक छोटे से इलाके से लेके पूरे इतने बड़े केरला की कहानी को इतने बड़े पर दिखाया, बहुत हि इंदू लड़कियों से आप सोचिए, अगर एक वक्त पे आपके साथ सौसो आदमी बलतकार करें, तो आप पे क्या बीतेगी, उस लड़की की रूपे क्या बीती होगी, कि जो लड़कियां कहते हैं कि मेरा अब्दुल अलग है, वो अलग है या नहीं, वो लड़कियां य मैं, मैं आप से जाना चाहूंगी, जिस तरीके से जो केरला स्टोरी पर विवात खड़ा हुआ, जो एक राजनीती करण इसमें आ गया है, आप इसके बारे में क्या समझेगें? और कहीं जगा आप सिनेमा हॉल में से परदे भी फार रहे हैं, तो आप जितनी कोशिश करनी है, कर लीजिए सत्य है, आप सत्य को दबा सकते हैं, मार नहीं सकते हैं, आज नहीं तो कल सामने आना ही था, और हम डारेक्टर की हिम्मत को बहुत दात देते हैं, जिन्होंने इत इतनी हिम्मत करके इतने कड़वे सच को, केरला के एक छोटे से इलाके से लेके पूरे इतने बड़े केरला की कहानी को इतने बड़े परदे पे दिखाया, बहुत हिम्मत का काम है। क्योंकि आप खुद एक लेडी हैं और एक लेडी होने के नाते, आप बताईए कि आपने जो मूवी देखी, आपको कितनी सच्चाई जो है मूवी में दिखाईए। को मानव बॉम बना देते हैं या फिर सेक्सले बनाते, बीइंग अ गर्ल, आप एक लड़की होने के नाते, मैं बोलूँगी सबी हिंदू लड़कियों से, आप सोचिए, अगर एक वक्त पे आपके साथ सौ सो आदमी बलतकार करें, तो आप पे क्या बीतेगी, उस लड़क मुझे कस रही है कि मूवी में सब कुछ फेक है, एक फेक स्टोरी हमें दिखाए जा रही है, पहले बोला था कि 30-32 लड़कियों की कहानी है, और मूवी में देखा कि 3 लड़कियों में वो सिम्ट गई, तो इस पर आपके क्या रहा है, देखिए एक बात बताईए, जब मू हिंदू विरोधी पार्टी है, यह तो चाहती ही है कि हिंदूस्तान को जो है हम एक इसलामिक राष्टर बना दे, यह चाहती ही है कि जितना हो सके हम इसलाम को फैलाए हिंदू को, देखिए पिछले 75 सालों में जितना सनातन को दबाया गया, जितना हिंदू को दबाया गया क्यों दबाया गया क्योंकि यह चाहते ही है इते कि इसलाम फैले, इसलामिक राष्टर बने हिंदूस्तान लेकिन इनका यह ज़ेंडा था यह प्रोपगेंडा था यह मूवी देखने के बाद में बहुत उचे लेवल पे हिंदू जागरुख हो रहा है बहुत उचे लेवल पे हिंदू भैन बेटियां जो है आज मूवी देखने के बाद जो लड़कियां भार निकलती है वो पते क्या कहती है वो यही कहती है कि जो लड़कियां कहती है कि मेरा अब्दुल अलग है वो अलग है या नहीं वो लड़कियां ये कहते हैं कि अब्दुल को होना ही नहीं चाहिए उनका ये बयान है तो आप खुद सोचिए ना कि हिंदू इतने उचे लेवल पे जागरुक हो रहा है तो विपक्ष को ये बरदाश नहीं हो रहा है इसलिए पूरी कोशिश की जा रही है कि या तो मूवी क बैन कर दें लेकिन मैं कहा दू सुप्रीम कोट ने क्लीन चिट दे दी है और मूवी में जो बताया गया है कि 32,000 लड़कियों के साथ हुआ मुझे लगा मुझे लगता है कि 32,000 से भी बहुत उचे लेवल पे वह डाटा होगा तो करीब 70,000 के असपास 50,000 के जी मुझे यही लगता है अनोफिशियल बहुत उचा डाटा होगा बहुत बड़ा डाटा होगा क्योंकि यह तो हमारे डारेक्टर ने खोज की थी पुलिस का और गॉर्मेंट का इसमें कोई हाथ नहीं था अब आप सोचिए जब गॉर्मेंट हाथ देगी इस केस में इस मुद्दे पे साफ देखा जा सकता है कि जो हिंदू लड़किया हैं और जो क्रिश्चिन लड़किया हैं उनका धरम परिवर्तन करवाए गया लव जिहाद में उन्हें फसाए गया और जो इसलाम और जो मुस्लिम लड़कियों को ऐसे दिखाए गया कि उन्हें अपने अल्ला पर बहुत भरोसा है जो कि शायद जो हमारी हिंदू लड़कियें उनको भरोसा अपने भगवान पर नहीं है ये साफ ऐसा मैं देखा गया है मूवी में तो इस चीज का क्या कारण समझें जो लब जिहाद के जो केसी अब बढ़ रहे हैं या फिर धर्मातन जो अब बढ़ रहा है उसका क का कारण में देखिए इस चीज का सबसे बड़ा कारण यही है कि आज कल के जो माबाप हैं वो इतना बिजी हो गए हैं कि अपने बच्चों को अपने ही धर्म के बारे में नहीं सिखाते हैं तो यह उन माबाप की जिम्मेदारी बनती है कि आप अपने बच्चों को सनातन ध ऍहारी नहीं पसंद आते टीका लगाने वाले पसंद नहीं आते रुद्राक्ष पहनने वाले पसंद आ जाते हैं कि उन्हें पता ही नहीं कि उनका धर्म क्या है इस मुवी में उन लड़कियों को भगवान शिव के अगेंस्ट भड़काया गया भगवान राम के अगेंस्ट भड़काया गया तो भड़क तो वही लड़कियां सकती है जिनको पता ही नहीं है कि भगवान शिव की क्या कहानी थी भगवान राम की क्या कहानी थी ये वही राम है जिसने लं कम्याग लगाने के लिए